एनडीए की बैठक से पहले लोजपा रा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने औपचारिक तौर पर घोषणा की है कि लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास अब एनडीए का हिस्सा है। मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि मैंने बीजेपी नहीं, नीतीश के कारण एनडीए छोड़ा था। एक बार फिर एनडीए के साथ है। हमने कभी पार्टी के सिद्धांतों से समझौता नहीं किया। वहीं हाजीपुर सीट से लोजपा रा के ही चुनाव लड़ने की बात कही। बता दें कि इस सीट पर उनके चाचा और केंद्रीय मंत्री pashupatiparas सांसद है। वो हाजीपुर सीट छोड़ने को तैयार नहीं है। चिराग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर निशाना साधा। कहा कि वो कभी किसी के साथ नहीं रहते, नीतीश सिर्फ कुर्सी के साथ रहते हैं। 2020 में गठबंधन टूटने पर कहा कि 2019 के चुनाव में नीतीश कुमार की जो भूमिका रही थी वो पूरी तरह से गलत थी। उन्होंने हमारे हर प्रत्याशी को हराने का काम किया। इसके बाद हमारी पार्टी में मंथन शुरू हुआ कि हमें एनडीए से अलग हो जाना चाहिए। एनडीए में नीतीश के साथ हम असहज थे, इसलिए गठबंधन तोड़ना पड़ा। चिराग ने कहा कि एनडीए से अलग होने के बावजूद वो केंद्र की नीतियों पर सहमति जताते रहे हैं। बीजेपी और पीएम मोदी के साथ एक संबंध हमेशा से रहा है। बिहार में उपचुनाव में मैंने वो संबंध निभाए भी। केंद्र की नीतियों में भी बीजेपी का साथ दिया। एनडीए में सीट बंटवारे को लेकर कहा कि सीट के बारे में बताना गठबंधन धर्म के खिलाफ होगा। वहीं चाचा pashupatiparas के साथ आने पर कहा कि चाचा जी पहले ही फैसला ले चुके हैं कि भतीजे के साथ नहीं आना है। चिराग ने कहा कि महागठबंधन जनता के उम्मीदों पर खरा नहीं उतरेगा। बेंगलुरु में विपक्षी दलों की बैठक के जवाब में एनडीए की दिल्ली में आज महाबैठक होगी। बीजेपी का दावा है कि इसमें 38 पार्टियां शामिल होगी। बिहार से लोजपा रा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान, उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी राजोजद और हम पार्टी के संरक्षक जीतन राम मांझी भी बैठक में हिस्सा लेंगे। इसके अलावा राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पशुपतिनाथ पारस के भी शामिल होने की संभावना है। हालांकि वे चिराग के साथ किसी तरह के कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार नहीं है। दरअसल बीजेपी नीतीश कुमार को उनके घर में घेरने की तैयारी कर रही है। महागठबंधन के छह दलों के जवाब में बीजेपी बिहार में एनडीए के नए स्वरूप में भी छह दलों को शामिल करने की कोशिश में जुटी है। हालांकि वीआईपी के मुकेश सहनी को न्योता नहीं दिया गया है। अभी तक बीजेपी के साथ बिहार में एकमात्र पार्टी रालोजपा थी। इसकी अगुवाई pashupatiparas कर रहे थे। अब लगभग साफ हो गया है कि लोजपा का दूसरा धड़ा, जिसकी अगुवाई chirag paswan कर रहे हैं, वो भी एनडीए का ही हिस्सा होंगे।
इसके अलावा उपेंद्र कुशवाहा का रालोजद और जीतन राम मांझी की हम पार्टी भी एनडीए के कुनबे का हिस्सा बनेगी। वहीं मुकेश सहनी को मनाने की प्रक्रिया भी जारी है। हालांकि सहनी फिलहाल अपनी शर्तों पर अड़े हुए हैं, लेकिन बीजेपी उन्हें भी मनाने में जुटी है। धन्यवाद। बाकी की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें Media Darshan के साथ।